नमस्कार दोस्तों, मैं आज आपका अपना दोस्त KD audio की तरफ से। तो दोस्तों देखो, इस एम्पलीफायर का बेसब्री से इंतज़ार हो रहा था सभी लोगों को। बहुत सारे मैसेज भी आए कि भाई जो आपने सामान दिखाया वीडियो में उसका एम्पलीफायर कंप्लीट दिखाओ कि कंप्लीट वो एम्पलीफायर रेडी हुआ है या नहीं हुआ, तो कैसा कुछ रेडी हुआ है, क्या क्या कुछ आपने लगाया है। तो भाई पहले तो आप एम्पलीफायर का लुक आप अंदर से देख लो, ठीक है। और ये बाहर से कुछ इस तरीके का लुक है इसका, आप वो भी चेक कर लो। सारी चीज़ें मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। तो ये ऑन ऑफ हो जाता है। ये माइक का इस बार पैनल चेंज कर दिया तो माइक इनका यहाँ पे आ गया है। ये अपना बेस, ये ट्रेबल, ये बैलेंस, ये सिलेक्टर स्विच हो जाते हैं, ये मास्टर हो जाता है, जो कि अभी फुल है विदाउट एनी हमिंग पे, ठीक है। तो ये हो जाता है। अब अंदर भाई आप ये देख लो। और भाई देखो, ये एम्पलीफायर कोई भी भाई अपने लिए मंगा सकता है, कोई भी भाई ऑर्डर कर सकता है इस एम्पलीफायर को। और प्राइस इतना बेहतरीन होने वाला है, वीडियो के एंड में ही मैं प्राइस बता दूंगा। वीडियो तो इसलिए वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देख के जाना भाई। अगर वीडियो आपने स्किप कर दी तो समझ लो आपने बहुत सारी चीज़ें इस वीडियो में छोड़ दी। तो ये भाई स्पेशल जो एम्पलीफायर है ये इंडोर के मतलब का एम्पलीफायर है। आउटडोर में भाई ये नहीं चलेगा, आउटडोर में इसे ना चलाएं, क्योंकि चलाने के लिए आप आउटडोर में भी चला सकते हैं, चलने स्पीकर ही होते हैं। बट भाई जो क्वालिटी आपको इंडोर में देगा वो क्वालिटी आपको आउटडोर में नहीं मिलेगी, क्योंकि आउटडोर में लोगों को हमेशा लाउड आवाज़ चाहिए होती है और इंडोर में हमेशा स्वीट आवाज़ चाहिए होती है, स्वीट साउंड जिसे बोलते हैं। तो स्वीट साउंड के लिए एम्पलीफायर बनाया है भाई, और इतना बेहतरीन साउंड रिस्पॉन्स है इसका, बहुत बेहतरीन, मतलब कुछ कह नहीं सकते, इतना बेहतरीन साउंड रिस्पॉन्स है। तो देखो भाई, ये अपना सॉफ्ट स्टार्टर हो जाता है, ठीक है। ये अपना टॉयडल हो जाता है, आप ये देख लीजिए मेरे हाथ के बराबर के हिसाब का पूरा टॉयडल है इसका। तो ये आपका चौबीस जीरो चौबीस दस एम्पियर के समथिंग आप इसे मान सकते हैं भाई। कहने के लिए तो मैं आपको वीडियो में ये भी कह सकता हूँ ये तीस एम्पियर है, पचास एम्पियर, पर भाई आप आठ से दस एम्पियर इसको मान के चले आराम से। ये पावर फिल्टर की सप्लाई लगी हुई है, ठीक है। पावर फिल्टर में भी आपको मैं दिखा देता हूँ कितने वोल्ट के कैपेसिटर्स लगे हुए हैं। पचास वोल्ट अड़सठ सौ यू एफ के कैपेसिटर हैं चार, के पी बी सी पैंतीस दस का ब्रिज रेक्टिफायर यहाँ लगा हुआ है। ये जो ऑडियो बोर्ड आप देख रहे हैं भाई, ये बहत्तर चौरानवे का ऑडियो बोर्ड है, और आप पूरा बोर्ड भी देख सकते हैं, जिसका बोर्ड है उनकी आपको पता ही होगी, डी एस लाइन का। इसके अंदर हालांकि पावर फिल्टर की सप्लाई यहाँ बनी हुई है, बट भाई देखो ट्रांसफार्मर थोड़ा अच्छा लगा रहे थे, तो उस वजह से भाई मुझे ये जो सप्लाई थी बहुत हल्की लग रही थी इसकी, क्योंकि ये भी हालांकि सैंतालीस सौ ये पचास वोल्ट की है। मैं आपको दिखाने की कोशिश करूंगा, आप देख पाएँ तो। तो ये भी आप देख लीजिए, सैंतालीस सौ यू एफ पचास वोल्ट की ये भी पावर सप्लाई है। बट भाई ये कैपेसिटर बहुत हल्के हैं जो उसमें लगे हुए हैं, मतलब बहुत ये, हालांकि ये अब हैवी कैपेसिटर्स में भी अवेलेबल है बोर्ड। और इसकी हीट सिंक भाई बहुत ऊंची थी, तो हमने हीट सिंक को काट के और इस पर जो ब्लैक स्प्रे करके बिल्कुल इसको सेम एज it is बना दिया, जैसे कोई इसमें कोई दिक्कत ना दिखे। यहाँ पे आपका स्पीकर प्रोटेक्शन का बोर्ड लगा हुआ है, ठीक है, जो कि सेम उसी कंपनी का है। और भाई ये अपनी KD audio की स्पेशल बास ट्रेबल यहाँ पे लगी हुई है, जिसका भाई रिस्पॉन्स बहुत ज़बरदस्त है।
तो पता क्या है भाई, इस ऑडियो बोर्ड के साथ एक दिक्कत ये है कि भाई इस बार इस इस वाले बोर्ड के साथ आपको जल्दी से जो बास ट्रेवल है भाई वो मैचिंग के नहीं मिलेंगे। जिन लोगों को भाई क्वालिटी की नहीं पता, जिन्होंने लगाया और बस जिनको बेस पसंद है और थोड़ा सा ट्रेबल पसंद है, उनको लगा के और फिर वो ये कहते हैं कि भाई हमें तो आवाज़ पसंद आ रही है, तो भाई ऐसा नहीं होता। आवाज़ हमेशा लो साउंड में और लो क्वालिटी में ही चेक करी जाती है, जिसमें बेहतरीन आवाज़ का पता चलता है। तो आवाज़ होती है बेसिकली साउंड, और भाई क्लियरिटी जितनी अच्छी साउंड में आएगी उतना ही अच्छा amplifier बोर्ड माना जाता है। ये कंप्लीट amplifier रेडी है। बीटी जो लगा हुआ है भाई पगारिया का लगा हुआ है, जितने भी वॉल्यूम टोन लगा रखे हैं सारे एलकॉन के लगा रखे हैं, कोई लोकल वॉल्यूम टोन नहीं है। यहाँ पे ये हमारा पावर सप्लाई बना हुआ है जो जो बारह जीरो बारह से आके यहाँ पे भाई बास ट्रेवल पे जा रहा है, पीछे फैन पे जा रहा है, आगे बीटी कार्ड पे जा रहा है। और इस पाँच वोल्ट के रेगुलेटर के साथ मैंने एक डायोड लगा दिया है। कल को अगर बाय the way हमारा सप्लाई शॉर्ट होती है तो हमारा बीटी कार्ड सेफ रहेगा भाई, ये कभी ख़राब नहीं होगा इससे, ठीक है। डायोड आपका उड़ जाएगा, डायोड चेंज करो, अपना बीटी कार्ड चलता रहेगा, क्योंकि भाई बहुत महंगे आते हैं अभी बीटी कार्ड भी। तो ये लगा हुआ है, पीछे से भी मैं आपको दिखाने की कोशिश करूंगा कैसा कुछ लगा हुआ है पीछे से, तो आप ये देख लीजिए पीछे से। यहाँ मैंने भाई अपने वही पाँच पाँच सौ वाट के स्पीकर जॉइंट कर रखे हैं amplifier से, ठीक है। तो इसको पर भाई देखो वेट तो है amplifier में, वेट कम से कम भी आप मान के चलो आठ किलो के समथिंग का वेट है, सात से आठ किलो के समथिंग का वेट हो जाता है भाई amplifier में, क्योंकि पाँच किलो के समथिंग का भाई ट्रांसफार्मर हो जाता है और भाई एक डेढ़ किलो की आपकी कैबिनेट हो जाती है, फिर उसके बाद अटरम सटरम लगा के सात आठ किलो का वेट हो जाता है भाई कंप्लीट amplifier में। तो अब भाई इसकी एक साउंड टेस्टिंग भी ज़रूरी है, क्योंकि लोगों का फिर यही रहेगा कि भाई साउंड टेस्टिंग आपने करके नहीं दिखाई। तो पहले तो देखो भाई मैं यहाँ पे हाथ लगा के आपको चेक कराऊंगा, इसको पहले वॉल्यूम को फुल खोल लेता हूँ। हमिंग तो कोई कैसी नहीं है, आप यहाँ चेक कर लीजिए, ठीक है। अब क्या है कि मैं माइक को स्पीकर पे लगा देता हूँ और क्वालिटी आप वहाँ सुनना, ठीक है। मैं वीडियो में यहाँ से बनाऊंगा। तो भाइयों गाना मैंने यहाँ से प्ले कर दिया है और देखो आप चेक कर सकते हैं बेस पूरा है, ट्रेबल भी पूरा है और बैलेंस हमारा बीच में ये मेंटेन है यहाँ पे, ठीक है। तो लोगों का कहना ये था कि भाई आपके जो क्वालिटी है साउंड की वो समझ नहीं आती, तो भाई मैंने माइक वहाँ पे सेट कर दिया, स्पीकर पे लगा हुआ है, स्पीकर की वायर पे एक पे, ठीक है। तो आवाज़ मैं यहाँ से खोलता हूँ
जब हाले दिल तुमसे कहने को मैं मिलने आती हूँ।
भाई, गाना चेंज कर करके चलाएंगे, एक गाने को कंटिन्यू नहीं चलाएंगे।
اكتبني في عمرك كلمة يحكوها الناس بعدين، ده أنا نفسي أعيش فوق عمري يا حبيبي معاك عمري.
بقول لك كرري وعمري ما بقدر اوصف لك.
All right, ladies and gentlemen, let me see everybody's hands up in the air and clap, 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 and clap, clap, clap.
तो भाई ये देखो वीडियो पे कॉपीराइट तो सीधी सी बात है मिलेगा ही मिलेगा, तो बट भाई कोई बात नहीं, सब्सक्राइबर्स के लिए इतना तो कर ही लेंगे, एक आध वीडियो पे कॉपीराइट खा लेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है भाई। बट क्वालिटी आपको सुना दी है, वीडियो में चेक करना क्वालिटी भाई कैसी है, क्योंकि देखो मेरा कहना यह है, लोग ये कहते हैं कि भाई आपने बहत्तर चौरानवे के बोर्ड पे इतना हैवी ट्रांसफार्मर लगा दिया है, इतना एम्पियर लगा दिया है, कोई फ़ायदा नहीं है, ये बात है वो बात है। भाई ये जो कस्टमर लेता है ना वो फिर बाद में ये कहता है कि भाई थोड़ा और अच्छा ट्रांसफार्मर होना चाहिए था, थोड़ा और अच्छा ट्रांसफार्मर मिलता तो शायद क्वालिटी और अच्छी मिलती। भाई ये हमने जो कहते हैं ना हंड्रेड हंड्रेड परसेंट बिल्कुल एंड ऑफ the quality वहाँ तक ले जा चुके हैं इसको, क्योंकि भाई और आप वायर भी देख लीजिए भाई, कॉपर का ट्रां अगर आप ट्रांसफार्मर की वायर देख पा रहे हो ना तो आप ऊपर से वायर भी देख लो अगर आपको दिख रही हो तो भाई अब आप सोच सकते हो कितने हैवी एम्पियर के अंदर ये ट्रांसफार्मर लगा रखा है। क्योंकि भाई होता यही है कि जितना आप बेस खोलते हैं, अगर बेस आपका दबता है तो समझ लो उसकी क्वालिटी नहीं है ट्रांसफार्मर की। अगर आपके एम्पियर फट रहे हैं, दब रहे हैं, तो समझ लो उसके ट्रांसफार्मर के एम्पियर ख़राब हैं या फिर आपका ट्रांसफार्मर की क्वालिटी सही नहीं है। तो भाई इसका जो प्राइस वीडियो में मैं आज बता रहा हूँ भाई वो रहेगा पाँच हज़ार तीन सौ रुपये, मतलब तिरपन सौ रुपये का इस ये कंप्लीट amplifier आपको मिलने वाला है, जिसमें दो महीने की आपकी भाई ट्रांसफार्मर की गारंटी रहने वाली है। कोई भी किसी तरीके की कोई भी दिक्कत होती है ट्रांसफार्मर चेंज होकर नया मिलेगा। पाँच हज़ार तीन सौ रुपये में कंप्लीट amplifier आपको मिल जाएगा। और भाई लोगों को मैं बता देता हूँ, बाम बहत्तर चौरानवे का amplifier तीन तीन हज़ार रुपये में भी अवेलेबल है भाई। भाई उनसे होड़ मत करना इस चीज़ की, क्योंकि क्वालिटी क्वालिटी का फ़र्क होता है। और भाई बास ट्रैवल के अंदर जो आईसी लगी पड़ी है वो शायद आपको आईसी अभी देखने को भी नहीं मिलेगी, क्योंकि क्वालिटी बेस ट्रैवल देता है। और भाई इतनी बेहतरीन इसकी क्वालिटी है, आप प्रीएम्प के आप जब चलाओगे ना, सामने बैठोगे और फील करोगे। और भाई मैं आपको स्पेशल रिकमेंड करता हूँ, आप इसको आठ ओम और आठ इंची और दस इंची के स्पीकर पर ही चलाएँ, ज़्यादा बारह इंची स्पीकर पे ना यूज़ करें, क्योंकि मैंने फिलहाल तो तीन तीन इंच के वॉइस कॉइल के साथ ये पाँच पाँच सौ वाट के दोनों मॉनिटर लगे हुए हैं, मतलब पाँच सौ वाट का स्पीकर, पाँच सौ वाट का ये है, हज़ार वाट के लोड के ऊपर चला रखा था दो सौ वाट। बट भाई क्वालिटी इसमें भी बहुत बेहतरीन आई है, कोई ऐसी परेशानी नहीं मिली देखने के लिए। बट भाई मैं आपको फिर भी रिकमेंड करूंगा, आप इस भाई proper hundred plus hundred watt के ही वूफर स्पीकर मिड रेंज जो भी चलाना चाहें वो चलाएं। इंडोर के मतलब में भाई ये amplifier बहुत बेहतरीन है, कोई टक्कर नहीं दे पाएगा क्वालिटी के मामले में। बट भाई जिनको सवाल जवाब ही करने होते हैं बातों में कि भाई ये इतना महंगा है, ये ये वो है, ये वे वो है, तो भाई उनका कोई तोड़ नहीं है, ठीक है। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही दोस्तों, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। तो KD audio channel को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना, और भाई कमेंट करके बताना कि amplifier कैसा लगा। तो thank you so much दोस्तों।